जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली सिर्फ तीन मिनट इस मंत्र को बोलते ही आप किसी भी देवी या देवता को बुला सकते हैं और उनसे बात कर सकते हैं, लेकिन इस मंत्र की विधि के साथ। यदि आप इस मंत्र की विधि के साथ इसका प्रयोग करेंगे, यानी कि इसको जपेंगे, तो आप लोग किसी भी देवी देवता के साक्षात दर्शन पा सकते हैं और साक्षात उनसे बात कर सकते हैं, वो भी आमने सामने। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो भाई जितने भी काली माता के भक्त हैं या तो फिर अन्य देवी देवता के भक्त हैं, सभी लोग चाहते हैं कि को काश ऐसा मंत्र हो, काश हमें कोई ऐसा मंत्र बताए जिससे हम अन्य देवी देवताओं को अपने पास बुला सकें और उनके साक्षात दर्शन कर सकें और अपने देवी देवता से बात कर सकें। लेकिन इस तरह के मंत्र आपको जल्दी से कोई नहीं बताता। इस तरह के मंत्र सबसे पहले नंबर पर तांत्रिकों के पास होते हैं, ठीक है। दूसरे नंबर पर भक्तों के पास होते हैं, जो भगत होते हैं जिनके ऊपर सवारी आती है, क्योंकि इन्हीं मंत्रों के जरिए से हर एक देवी देवता को कोई भी व्यक्ति बुला सकता है, लेकिन बुला वही सकता है जो भक्ति पूजा पाठ करता है। अन्यथा अगर कोई भक्ति पूजा पाठ नहीं करता और वो इस मंत्र का प्रयोग करेगा तो ये मंत्र उसके लिए कार्य नहीं करता। जो भक्ति पूजा पाठ करता है, चाहे वो किसी भी देवी देवता या फिर भगवान की करे, तो ये मंत्र भी उसी का कार्य करता है, बाकी हर किसी का कार्य नहीं करता। तो आप सभी भक्तों को करना क्या है, आपको सिर्फ तीन मिनट का समय निकालना है, ठीक है। और इस मंत्र को इसकी काउंटिंग के साथ ही आपको जपना है। काउंटिंग तो समझते हैं, जैसे कि आप अपने फ़ोन में टाइमर लगा दो कि आपने इतने बजे से ये मंत्र बोलना स्टार्ट किया है और आपको तीन मिनट हो चुके हैं, तो आप तुरंत ही इस मंत्र को बोलना बंद कर दें। सिर्फ तीन मिनट के लिए ही इस मंत्र को बोला जाता है और इस मंत्र को इसकी विधि के साथ ही बोला जाता है। इसकी विधि के बिना अगर आप इस मंत्र को जपेंगे तो भी ये आपके कार्य नहीं करेगा। तो सबसे पहले मैं आप सभी भक्तों को मंत्र बता देती हूँ, मंत्र कौन सा है वो मंत्र मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, ठीक है। मंत्र आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक कर लेना, वहाँ से देख लेना और अपनी नोटबुक में लिख लेना। अब मैं आपको बता दूँ इस मंत्र को आपको किस तरह से इसकी विधि के साथ जपना है। इस मंत्र को आपको जपना है दो अगरबत्ती जलाकर, ठीक है। दो अगरबत्ती जला के और लोटे में एक पानी भर के थोड़ा सा गंगा जल डाल के आप लोगों को इस मंत्र को जपना है। इस मंत्र को आप या तो अपनी खुली जगह पे भी जप सकते हैं, अगर खुली जगह आपके पास नहीं है तो आप अपने घर के मंदिर के ठीक सामने बैठकर इस मंत्र को जपें। तो आपको इसकी विधि क्या करनी है ये बता देती हूँ, ध्यान से सुनें। आप लोगों को इस मंत्र को बोलते समय आपको हवन सामग्री लेनी है। हवन सामग्री में आपको सरसों की, पीली सरसों जो होती है वो डालनी है, काले तिल जो होते हैं वो दोनों चीज़ आपको एक साथ हवन सामग्री में डाल देनी है और आपको पंद्रह काली मिर्च डालनी है और आप लोगों को उसी हवन सामग्री के अंदर थोड़े से गोले डालने हैं तोड़ तोड़ के। जो सूखा गोला होता है ना, वो सूखा गोला आपको तोड़ तोड़ के छोटा छोटा करके आपको हवन सामग्री में मिला लेना है। तो करना क्या है आपको, एक साइड में आपको लोटे का पानी लेना है, दो अगरबत्ती लगानी है और आपको आपके घर में अगर हवन कुंड है तो ठीक है, नहीं है तो आप इस मंत्र को किस तरीके से जपें ये बता दूं मैं आपको। इसके लिए आपको ईंटों का हवन बनाना पड़ेगा या फिर आपके पास कोई तसला हो उसका हवन बना के आप कर सकते हैं। तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, एक छोटा सा कंडा लेना है, कंडे पे सरसों का तेल डाल के, ठीक है, सरसों का तेल डाल के जैसे ही अग्नि उसकी तेज़ बढ़ जाएगी, अग्नि में आकर सभी देवी देवता विराजमान हो जाएंगे, तभी से आपको हवन सामग्री के साथ इस मंत्र को बोलना है। जिस तरीके से मैंने आपको बताया है, इस मंत्र को काउंट कर कर ही आपको बोलना होगा। फ़ोन में आपको टाइमर लगा लेना है और देख लेना है कि आपको बोलते बोलते तीन मिनट हो गए हैं या नहीं। जैसे ही तीन मिनट हो जाते हैं आप तुरंत बंद कर दें इस मंत्र को बोलना और थोड़ी देर फिर पाँच दस मिनट तक आप लोग ऐसे ही ध्यान के माध्यम में बैठ जाएं। अगर आप माँ काली को बुला रहे हैं या फिर आप अन्य देवी देवताओं को बुला रहे हैं तो आप उसी के ध्यान में पाँच से लेके दस मिनट के बीच तक आपको बैठे रहना है और वही देवी देवता प्रकट होकर आपके सामने आएगा, आपकी आंखों में आएगा। और वो देवता अगर मान लो आपके आसपास कोई भी कितने भी आपका फैमिली मेम्बर हो या बाहर का हो, वो भी आपके पास बैठा होगा मंत्र जाप करते समय, लेकिन उस व्यक्ति को वो देवता देवी नहीं दिखेगा, वो सिर्फ आपको और आप मतलब देवी देवता सिर्फ आपको ही दिखेगा, क्योंकि आपने ही साधना करी है। तो इस मंत्र की विधि यही है, इस तरीके से आपको जपना है। और मंत्र मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, वहाँ से आप मंत्र ले लेना। मंत्र लेने के बाद इसकी विधि के साथ आपको इस तरीके से इसको जपना है। अब बात करेंगे इसको कौन से दिन जपना है। आपको इसको सोमवार के दिन जपना है या तो फिर शनिवार के दिन जपना है, ठीक है। किसी भी दिन आप इस मंत्र को जप सकते हैं और ध्यान के माध्यम में बैठते ही आपके सामने कोई भी देवी देवता आ जाएगा जिसको आप बुलाना चाहोगे। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें। खुश रहें आप और खुश रहे आपका परिवार।